इस्ट्टेंट्स राजनीती विज्ञान का जो question paper है आपका board ने जारी किया है यह बहुत important है और इसमें से बहुत सारे questions आपको exam में देखने को मिलने वाले हैं तो यहाँ पर जो है मैंने बहुत सारे questions आपको पहले दो part में solve करवा हैं part 1 में इस जगह तक फिर part 2 में हमने question number 6 स्टार्ट किया था तो part 2 भी available है playlist देख लेना playlist में आपको सब कुछ मिल जाएगा playlist description box में available है ठीक है part 2 में हमने Berlin की दीवार क्या है सोबीर संकेत यहास की सबसे बड़ी garage sale क्या थी यह सारे questions में आपको करवा दिये थे अब इसके बाद हमें question number 16 तक हमने इसको discuss कर लिया था question number 16 तक हमने इसको सारे आथवा पार्ट वगरा सारे कर लिये थे अब हम जब बात करेंगे तो question number 16 से start करेंगे ठीक है, question number 15 तक हमने पूरा कर लिया था, अब 16 नंबर जो है आपका question आता है, जिसमें सोब्यत प्रणाली के क्योंकि हमने 2 अंक्ये प्रशन कर लिये थे, और 1 अंक्ये प्रशन कर लिये थे, अब हम प्रशन 3 अंक्ये करने वाले हैं, इस वीडियो के माध्यम से 3 अंक्ये प्र उसके चार दोश क्या-क्या हो सकते हैं, उसको हम डिस्कस करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, सोवीत प्रणाली के कोई 4 अंक्ये प्रणाली, इसके बाद आत्वापार्ट की बात करें involum के अमरीकी अर्थ व्यस्ता में 3 अंतर, sąपर चार दोश में पहला दोश आप बता सकते हैं वास्तिक प्रतिनिद्टों नहीं नागरिक को कोई वास्तिक प्रतिनिद्ट नहीं था दूसरा आप इसको आप बात करें तो सोबियत और अर्थवयस्ता में और अमरेकी अर्थवयस्ता में क्या अंतर है तो आप पहला अर्थवयस्ता का अंतर ये बता सकते हैं दूसरा अंतर ये बता सकते हैं तीसरा अंतर अगर आप बताना चाहे तो ये बता सकते हैं चौथा अंतर बताना चाहे तो ये बता सकते हैं और European Union के मुख्य उद्देश्य क्या है, यह भी आपका तीन अंक्य प्रश्ण है, सबसे पहले ASEAN की बात करें, तो ASEAN के मुख्य उद्देश्य जो है, आप एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, और पांच नंबर के हिसाब से लिख सकते हैं, इस कात्वा पार् भारत की प्रमुक चार चुनोतिया को लिखना है, और याद रखिएगा कि यह जो छोटे questions के जिसके मैंने answer साथ साथ दिये हैं, जहां पर तीन ही आपको topic लिखने थे, यह जब बड़े प्रश्ण बनेंगे तो आपको साथो याद होनी चाहिए, यह भी धियान रखना, क्य आते हैं, आपको पहले स्वतंत्रता के बाद जो है, क्या क्या चुनोतिया थी, आप इन पॉइंटों के माध्यम से लिख सकते हैं, ठीक है, यह पॉइंटों के माध्यम से लिख सकते हैं, यह रहा आपका सारे points इन पॉइंटों के माध्यम से लिख सकते हैं, और इसमें से आ का अधिकार अधिनियम क्या ही ये बताना है तो सबसे पहले चिपको अंदोलन की बात करें ठीक है ये चिपको अंदोलन का हो जाएगा और ये हापका आंदरपरदेश में जो नरलोर जीले में हुआ था वो ताड़ी विरोध करें तो ये पूरे सार्क देशो का क्या है इसमें आपका सारा सायोग में बता दिया हर चीज मैंने बहुत बैतरीन सब्द लिखे हैं आप इनको पढ़ोगे तो आपको मजा आ वाला है इस कत्वा पार्ट का जो है भारत पाकियुद के विराद में जो प्रमुख शर्ति थी ताश्कंद की वह हमने बता दिये इसमें तो यहां पर यह सारे के सारे आंसर आपके और जो है आगे आपका संयुक्तराष्ट संग क्या है और इसके उद्देश्यों को याद रखिएगा आपके सभी जो पूछे जाएंगे वह सारे मॉडल से जश्ब्रस्ट की बात कह रहा हूं कोई सब्जेक्ट छोटा नहीं आपका तो यहां पर जो है इसके आंसर तो सबसे पहले सभी तरह संग के बारें बता देंगे उसके जो उदेश्य हैं उनको हम इस तरह से लिख देंगे उदेश्यों को पढ़िए समझिए लिखिए याद कीजिए इसके अथवा पार्ट में अंतराष्ट नेयाले के कौन-कौन से कार रहे हैं तो यहाँ यह कैसे बता सकते हैं तो सबसे पहले आधार क्या है वो बता देंगे गए गुट निर पेक्षिता है समराज जेवाद और उपनिवेशवाद है संगठन में संयोक्त विश्वास है और उसके बाद में रंगवेंद नसलिये है और पंच शील है इसके बाद जो है आपका इस उसके बाद मैंने दिया था आपको पार्ट टू ठीक है लेकिन आप लोगों ने उनको देखा नहीं है सबसे बड़ी समस्या है कि आप जब देखोगे तभी सॉलूशन बनाए जाएंगे न तो आप जितने जल्दी जल्दी देखते हैं मैक्सिमम शेयर करते हैं उतनी आपको पूरे यूटूब पर मैं बता दूँ आपको पूरे MP बोर्ड का कोई भी ऐसा चैनल नहीं है आपको बता दिया ये बात मुझे पता है आपको ही पता है आप सर्च करके देख ले ना आपने तो ट्राई भी क्या होगा मिलेगा ही नहीं आपको यह चीज थोड़ा सा विकास के लिए आवश्च्यक है इसको भी आपको समझाना है सबसे पहले अगावादी आंडोलं जो है उनकी बात कर लेते हैं क्योंकि अभी जो मैंने दो पार्ट आपको दिये थे दो पार्ट फ़स्ट पाट और सेकर पार्ट जो मैंने इसका पोलिटिकल साइशंस को आप तरीके से कई बच्चे हैं जो केवल आंसर्स चाहते हैं इसक्रिंसोट लेके काम चला लेते हैं तो आप उस तरह से भी कर सकते हैं यहाँ पर जो है आपका पहले जो अलगाव वादी आंदोलन है वो विकास में कैसे बादक है यह बताना है और दूसरे में आपको आवश्यक क्यों है अखंडता राश्ट्य अखंडता के लिए विकास तो यह आपको बताना है तो यह पहले पहले पॉइंट का जो पहले कुश हो आपक्रまद का प्ERसलूशन ससरे से आपके पास में आजाएगा तो आसा करता हू इस वीडियो का माद्यम से आपने कुछ नहीं कुछ बहतरीन जरूर सीखा और शेर भी कर दिया होगा थैंक्यों वरी मच्क अई